दादी माँ के छोटे छोटे मगर कमाल के नुस्खे। पेट में कीड़े हो जाने पर करेले के रस में चुटकी भर हींग डालकर पीने से लाभ मिलता है। सुबह खाली पेट हल्दी का पानी पीने से खून की सफ़ाई होती है, जिससे आपकी स्किन ग्लोइंग और चमकदार बनती है। अगर किसी को डेंगू बुखार हो जाए तो उसको पपीते के पेड़ के पत्तों का रस पीना चाहिए, इससे वह जल्दी स्वस्थ हो जाएँगे। करी पत्ते में बालों को स्वस्थ रखने वाले सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। करी पत्ते को पीसकर इसे बालों की जड़ों में लगाएँ, इससे आपके बाल काले, लंबे और घने हो जाएँगे। साथ ही बालों की जड़ें भी मज़बूत होंगी। चाय बनाने के बाद चाय को दोबारा गर्म करके नहीं पीना चाहिए, क्योंकि दोबारा गर्म करने से एसिड की मात्रा बढ़ जाती है। दो चम्मच एलोवेरा जेल में एक चम्मच चुकंदर का रस मिलाकर चेहरे पर मालिश करने से चेहरे पर गुलाबी निखार आता है। एक शोध के अनुसार जो व्यक्ति बादाम खाते हैं, उनकी आयु बादाम न खाने वाले लोगों की तुलना में 20 परसेंट ज़्यादा होती है। नियमित तौर पर नीम का दातुन करने से दांतों में कीड़े नहीं लगते। साथ ही जिन लोगों के दांत में पहले से ही कीड़े लगे हों, उन्हें ख़त्म करते हैं और इनसे होने वाले नुकसान से बचाते हैं। आंवले में फाइबर होता है, जो डाइजेशन ठीक रखने में मदद करता है। इसे खाने से कब्ज़ की प्रॉब्लम दूर होती है। दलिया भोजन की तुलना में बहुत अच्छा नाश्ता होता है। यह सर्दियों के दौरान आवश्यक पोषक तत्व भी प्रदान करता है। साथ ही इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा पाई जाती है, जिससे आपको भूख कम लगती है, जो आपको वज़न घटाने में मदद करती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।